तो hello guys, welcome to my new blog. I hope आप लोग सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आए हैं Delhi में एक मंदिर में, बट जिसका नाम मंदिर है, ना तो यहाँ पे कोई मूर्ति है और ना ही यहाँ पे कोई पूजा पाठ होती है। बस यहाँ लोग आते हैं मन को शांत करने के लिए। आप आएँ, बैठें और चले जाएँ, जिसका नाम है Lotus Temple. और ये देखिए पीछे Lotus Temple, जो एक बहाई धर्म का मंदिर है, जिसमें सारे धर्मों को एक समान माना जाता है। तो आइए घूमते हैं Lotus Temple. यहाँ पर किसी प्रकार की एंट्री फीस नहीं ली जाती है। गर्मियों के मौसम में सुबह 8 बजे से शाम को 6 बजे तक मंदिर खुलता है और वहीं सर्दियों के मौसम में सुबह 8 बजे से शाम को 5 बजे तक के लिए खोला जाता है। बहाई मानते हैं कि ईश्वर एक है, इसलिए किसी भी धर्म और जाति के लोग कमल मंदिर में प्रवेश कर सकते हैं। तो गाइस, जैसा कि मैं आपको बता रहा था, मैं आया हूँ Lotus Temple. यहाँ आने का सबसे आसान तरीका है कि आप यहाँ पर नेहरू प्लेस मेट्रो से वॉकिंग डिस्टेंस है, आप वहाँ से पैदल आ सकते हैं। ये एक बहाई धर्म का टेम्पल है जो सन 1986 में बनाया गया था और यही वजह है कि इसे 20वीं सदी का ताजमहल भी कहा जाता है। और इसे कमल मंदिर इसलिए कहते हैं क्योंकि ये कमल के आकार में बना हुआ है, जिसे शांति का प्रतीक माना जाता है और कमल को ही लोटस कहा जाता है, इसी वजह से इसे Lotus Temple कहते हैं। यह मंदिर हिंदू और बौद्ध धर्म सहित सभी धर्मों के लिए बनाया गया है और वे अपनी मनचाही इच्छा मांग सकते हैं। मंदिर के अंदर किसी भी प्रकार का यंत्र बजाने की अनुमति नहीं है। मंदिर में आपको बिल्कुल भी बोलने की अनुमति नहीं होती। यहाँ हमेशा शांति बनाए रखने की सलाह दी जाती है।
मंदिर का वास्तु पर्शियन आर्किटेक्ट फरीबर्ज सहबा द्वारा तैयार किया गया था। इसका निर्माण बहाउल्लाह ने करवाया था, जो कि बहाई धर्म के संस्थापक थे। इसके निर्माण में करीब 1 करोड़ डॉलर की लागत आई थी। कमल मंदिर के निर्माण में लगभग 10,000 विभिन्न आकार के मार्बलों का उपयोग किया गया है। कमल मंदिर को तालाब और पार्क से सजाया गया है। मंदिर आधे खिले कमल की आकृति में संगमरमर की 27 पंखुड़ियों से बनाया गया है, जो कि 3 चक्रों में व्यवस्थित है। मंदिर चारों ओर से 9 दरवाजों से घिरा है और बीचों बीच एक बहुत बड़ा हॉल स्थित है, जिसकी ऊंचाई 40 मीटर है। हॉल का केंद्र 40 फीट लंबा है, जिसकी आंतरिक साज सजावट बेहद खूबसूरत की गई है और इस हॉल में करीब 2500 लोग एक साथ बैठ सकते हैं। कमल की पंखुड़ियों की तरह खड़ी इमारत के चारों तरफ लगी धूप और हरियाली इस इलाके में शांति और ताजगी देने वाला बनाती है। सुबह से शाम तक की लालिमा में सफ़ेद रंग का यह संगमरमरी इमारत बहुत अद्भुत लगती है। यहाँ का शांत वातावरण प्रार्थना और ध्यान के लिए सहायक है। कमल मंदिर में प्रतिदिन देश और विदेश के लगभग 8 से 10 हजार पर्यटक आते हैं। आने वाले सभी पर्यटकों को बहाई धर्म का परिचय दिया जाता है और मुफ्त बहाई धार्मिक सामग्री वितरित की जाती है। भारतीय उपमहाद्वीप में भारत के कमल मंदिर के अलावा 6 मंदिर और हैं।
गाइस सच में बहुत भीड़ है। सो I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो। अगर पसंद आया तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। बहुत जल्द मिलता हूँ आपको किसी एक नए ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।